तो अभी तक हमने लाइट चैप्टर का पहला पार्ट कवर किया है, जिसमें रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट मेनली हम देख रहे थे कि लाइट जब किसी चीज़ को टकराती है तो वो बाउंस बैक करती है, सेम मीडियम में वापस आती है। तो वो वाला पोर्शन अभी हमने कवर किया है और उसी का वो पार्ट था मिरर्स। जो भी जिस भी चीज़ पे लाइट स्ट्राइक करके लौट के वापस आती है उसे बोलते हैं मिरर, ठीक है। और उस स्फेरिकल मिरर्स हमने पढ़े थे, उसके कुछ न्यूमेरिकल किए थे, कुछ न्यूमेरिकल और करेंगे बाद में। कैटेगरीज मैंने लगभग सारी आपको करवा दी हैं, पर प्रैक्टिस के लिए मैं कुछ और न्यूमेरिकल आपको दूंगा, खुद भी आपको करवाऊंगा सोल्व। पर फिलहाल अब नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं हम इसका, वो है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, यानी लाइट की बेंडिंग होना जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में पास कर जाती है, ठीक। तो ये होता हमारा रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। लेंसेज इसी का पार्ट है, जो कॉन्वेक्स लेंस कॉन्केव लेंस आपने पढ़ लिए होंगे, वो रिफ्रैक्शन का पार्ट है। लाइट उनमें से पार होकर के आगे निकल जाती है, तो जिसमें से लाइट पार होकर के निकल जाती है वहाँ पर लाइट की रिफ्रैक्शन होती है। जैसे आपने सुना कुछ, कुछ मीडियम को हम ट्रांसपेरेंट कहते हैं, तो जो, जो भी ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है लाइट उसमें से पास करके आगे जाती है, लेकिन जैसी थी वैसी कभी नहीं जाती, कुछ ना कुछ लाइट बेंड जरूर करती है। तो बेंडिंग जो लाइट की होती है उसका नाम होता है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, ठीक है। तो ये टॉपिक अभी हम शुरू करने वाले हैं। जैसे लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन होते हैं, ठीक वैसे ही लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन भी होता है। लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन की, अ, किस लिए हमने पढ़ा था वो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन हमने इसलिए जाना था कि लाइट आफ्टर रिफ्लेक्शन यानी टकराने के बाद वो एग्जैक्टली किस तरफ जाएगी उसको बताने के लिए था वो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। ठीक उसी तरीके से एग्जैक्टली लाइट कहाँ जाएगी आफ्टर रिफ्रैक्शन, यानी बेंडिंग होगी लाइट की, लेकिन कितनी होगी, किधर जाएगी वो, उसको बताने के लिए जो लॉ होते हैं उसको बोलते हैं लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन। ये भी हम पढ़ेंगे, बाद में पढ़ेंगे। उससे पहले थोड़ी सी चीज़ के बारे में एक, अ, बीच एक छोटा सा टॉपिक है जिस पे अक्सर बोर्ड में क्वेश्चन आ जाता है और ये टॉपिक बहुत कंफ्यूज करता है बच्चों को। ये टॉपिक का मतलब बच्चों को समझ में आता कि ये चीज़ क्या है, तो वो टॉपिक मैं उठा रहा हूँ, उसका नाम है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक। मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक चीज़ होती है, उसके बारे में जानते हैं। तो जैसे मैंने अभी आपको बताया कि लाइट जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो वो बेंड जरूर करती है, ठीक है। चाहे भले वो उसको ट्रांसपेरेंट कहते हैं, ट्रांसपेरेंट होगा तभी तो वो आगे जाएगी, लेकिन जब जाएगी तो वो जैसी गई थी वैसी नहीं जाएगी, कुछ ना कुछ वो बेंड कर जाती है। ऐसे मैंने एक एग्जाम्पल लिया है कि मान लीजिए हमारे पास ग्लास स्लैब है, इस ग्लास स्लैब के ऊपर ये लाइट इंसिडेंट हुई, तो नॉर्मल हम जिस जहाँ पर भी वो इंसिडेंट होगी वहाँ पर एक नॉर्मल खींचते हैं, उससे पता चलता है कि लाइट का इंसिडेंट एंगल था क्या। मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस मापा हमेशा किससे आता है, नॉर्मल से। तो मैंने नॉर्मल खींचा, वहाँ पे नॉर्मल आ गया, इसको बोला एंगल ऑफ इंसिडेंस। उसके बाद वो लाइट इधर की तरफ मुड़ गई और ये वो हमारा एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, इसको बोलते हैं स्मॉल are से डिनोट करते हैं, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन इसका नाम होता है, ठीक है। तो कुछ बेंड कर गई लाइट, एग्जैक्टली कितना होगा ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन उसको बताने के लिए उसके लॉ है, ठीक है। क्योंकि वहाँ पे तो फिक्स है कि जितना आया था उतना ही होगा इंसिडेंट, और आर बराबर होते थे रिफ्लेक्शन में, लेकिन यहाँ नहीं होते, कुछ एक रूल होता है, उस रूल पे जानते हैं। थोड़ा सा पहले समझते हैं कि वो बेंड करती क्यों है।
लाइट बेंड इसलिए करती है कि जब वो दूसरे मीडियम में जाती है तो उस मीडियम में उसकी स्पीड कांस्टेंट जो थी पहले वो नहीं होती, यानी लाइट की जो स्पीड होती है वो मीडियम पर डिपेंड करती है। ठीक है, है तो देखो वैसे ये साउंड वेव में हमने पढ़ा था, ये है तो ट्रांसवर्स वेव ये कह लो या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कह लो, लेकिन थोड़ा बहुत डिपेंड करती है इसकी स्पीड जब वो दूसरे मीडियम में क्रॉस करती है, दूसरे मीडियम पर जाती है तो थोड़ा बेंड, इसकी स्पीड घटती या बढ़ती है। जब ये वैक्यूम में होती है तो उस टाइम पे स्पीड इसकी मैक्सिमम होती है two point nine nine into ten raised power eight, two point nine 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 S चलता रहता है into ten raised power eight metre per second. ये अप्रोक्सीमेटली स्पीड ऑफ लाइट होती है इन वैक्यूम। वैक्यूम का मतलब होता है जहाँ पे कुछ ना हो, खाली हो, वहाँ पर मतलब फ्री स्पेस भी कह सकते हो आपको, जहाँ पे कुछ ना हो, कोई भी मीडियम ना हो, वहाँ पर ये स्पीड होती है। और अप्रोक्सीमेटली इसको हम three into ten raise to power eight ले लेते हैं। तो हमारे यूनिवर्स में लाइट की स्पीड इससे ज़्यादा कभी नहीं हो सकती। जब वो कुछ नहीं होगा तब इतनी होती है। वहाँ पे कोई भी मीडियम होता है, जैसे अगर हम हमारे एटमॉस्फेयर की बात कर लेते हैं तो वहाँ पर लाइट की स्पीड थोड़ी कम होती है। उसके अलावा जो भी मीडियम में जाएगी कुछ ना कुछ घट जाएगी, तो ये हाईएस्ट स्पीड है जो लाइट की हो सकती है हमारे पूरे यूनिवर्स में। ठीक है, तो ये थी three ten raised power eight. हाँ, इतनी ही स्पीड हम अप्रोक्सीमेटली मान के चलते हैं जब हमारी बॉडी, ये वेलोसिटी वैक्यूम है, वैक्यूम है वैसे तो ये, लेकिन इतना ही हम अप्रोक्सीमेटली एयर में भी ले लेते हैं, क्योंकि एयर में ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, थोड़ा ही फ़र्क आता है, क्योंकि एयर भी ऑलमोस्ट हम देखें तो गैप अच्छा खासा होता है, उतना ज़्यादा जो इसके मीडियम के जो मॉलिक्यूल्स कहते हो आप एयर के, वो क्लोज नहीं होते, अच्छा खासा दूर दूर उनके बीच में होते हैं, गैप अच्छा खासा होता है, तो ज़्यादा चेंज नहीं आता, वो उसको अप्रोक्सीमेटली वैक्यूम लेकर के हम डील करते हैं। तो आंसर मतलब एयर में भी हम three ten raised power eight metre per second लेकर के चलते हैं। ठीक है, वैसे होती वो वैक्यूम की है, एयर में थोड़ी सी कम होती है। उसके अलावा ग्लास वगैरह में अलग-अलग होती है, याद आपको नहीं करनी है किस मीडियम में कितनी होती है, क्योंकि देखो हर मीडियम में अलग-अलग होती है, वो एक्सपेरिमेंटल है, कोई फिक्स नहीं होती। ग्लास भी बहुत तरह के ग्लास होते हैं, तो हर ग्लास में अलग-अलग तरह की इसकी वेलोसिटी होती है, आपको याद नहीं करना है, बस इतनी बात याद रखनी है कि ग्लास में किसी भी मीडियम में लाइट की जो स्पीड होगी वो क्या हो जाएगी, कम हो जाती है वैक्यूम के मुकाबले। तो ये जो लाइट की स्पीड कम हुई है, इसका मतलब ये हुआ कि लाइट को उस मीडियम में चलने में कोई परेशानी है, कुछ दिक्कत आ रही है। तो लाइट भी कुछ कुछ नेचर उसका भी इंसानों जैसा होता है कि जब उसको चलने में दिक्कत आएगी तो क्या करती है, शॉर्टकट लेने की कोशिश करती है, जितना जल्दी हो सके उसमें से पार होने की कोशिश करती है। जैसे हम कहीं पे जा रहे हैं, मान लो हम मार्केट में घुस जाते हैं, वहाँ पे बहुत भीड़ है, तो हमें उस मार्केट में कोई काम ना हो अगर, तो हम क्या करना चाहेंगे, मतलब हमें पार करके जाना हो तो हम शॉर्टकट लेना चाहेंगे, जितना जल्दी हो सके उस मार्केट में से पार होकर के निकल जाओ। तो किसी मीडियम में शॉर्टकट होता है उसका शॉर्टेस्ट पाथ, यानी कि परपेंडिकुलर, यानी ये नॉर्मल, तो नॉर्मल वो शॉर्टेस्ट पाथ होता है जो उस मीडियम को पार करने के लिए वो यूज़ कर सकती है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि भीड़ भाड़ उतनी नहीं है, देखो इसको कुछ काम नहीं है, सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूँ कि लाइट कोई काम तो है नहीं, है ना, वो तो खाली है, वो तो घूमने निकली थी बस, तो रास्ते में उसको भीड़ मिल गई। अब वो थोड़ा एंजॉय भी करना चाहती है लेकिन भीड़ से बचना भी चाहती है, तो इसलिए वो क्या करती है, जितना जिस हिसाब से वहाँ भीड़ होती है उसके हिसाब से थोड़ा बहुत बेंड कर जाती है, ठीक। अगर ज़्यादा भीड़ होगी तो ज़्यादा बेंड कर जाएगी नॉर्मल की तरफ, कम भीड़ होगी तो थोड़ी बेंड तो करेगी लेकिन उतना बेंड नहीं करती, यानी कि थोड़ा शॉर्टकट की तरफ बढ़ेगी तो, लेकिन उत-, बिल्कुल शॉर्टकट पर भी वो नहीं जाती है। मतलब इतने समझाने के लिए आपको बता रहा हूँ, एक नज़रिया इसको देखने का बस कि इंसानों की तरह अगर हम बात करें तो लाइट का आप ऐसा मान सकते हो कि लाइट को वहाँ चलने में दिक्कत आई, भीड़ लगी उसको, तो क्या किया उसने, छोटा रास्ता फॉलो करने की कोशिश की। छोटा रास्ता फॉलो करने के लिए उसे कहाँ जाना पड़ेगा, नॉर्मल की तरफ जाना पड़ेगा। तो इसीलिए जहाँ पर स्पीड ऑफ लाइट घट जाए, अगर मान लो किसी मीडियम चल करके लाइट दूसरे मीडियम में घुसे, तो जब वो घट जाती है स्पीड उसकी, तो वो हमेशा नॉर्मल के पास चली जाती है, छोटे रास्ते को फॉलो करने की कोशिश करती है, यानी बेंड टुवर्ड्स नॉर्मल वो करती है। और मान लो यही लाइट थी, अब ये भीड़ में चल रही थी, वापस क्या हुआ, टकराई दूसरे मीडियम से या इंटरफेस पे, और इसको अब क्या करना है, अब इसको वापस ऐसे मीडियम में जाना जहाँ स्पीड इसकी फिर से अच्छी खासी है, और ये तो एंजॉय करने के लिए, मज़े करने के लिए, तो ये फिर से क्या करेगी, नॉर्मल से अवे बेंड कर जाएगी और अपना पूरा एंजॉय करते हुए जितना लॉन्गेस्ट पाथ है फिर वो फॉलो करने की कोशिश करती है। मतलब जिस रास्ते पे आई थी उस रास्ते पर निकल जाती है। सिर्फ समझाने के लिए था, बाकी ऐसा कुछ नहीं है, लाइट कोई इंसान नहीं होता। सिर्फ याद रखने के लिए था कि लाइट जब नॉर्मल, अ, डेंसर मीडियम में घुसती है, यानी रेयरर से डेंसर, रेयरर डेंसर लाइट के हिसाब से है कि लाइट को जहाँ पे स्पीड उसकी कम हो जाएगी तो उस मीडियम में वो नॉर्मल की तरफ जाएगी, और जहाँ लाइट की स्पीड दूर हो जाए, अ, बढ़ जाएगी वहाँ वो नॉर्मल से अवे जाती है। तो ये था ला-, लाइट की बेंडिंग। अब कितना अवे जाती है, कितना लाइट की बेंडिंग होगी, कितना वो नॉर्मल की तरफ जाएगी, जैसे आपको बताया कहीं पे ज़्यादा भीड़ है या कहीं पे कम भीड़ है, तो ये जो भीड़ का शब्द का मतलब है, इस चीज़ को बताने के लिए होता है ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ये एक इंडेक्स का मतलब होता है एक नंबर, तो रिफ्रैक्टिव मतलब रिफ्रैक्शन से लिया हुआ, तो ये लाइट की रिफ्रैक्शन को बताने का एक नंबर है, ठीक है। वो इस नंबर पे डिपेंड करेगी, एग्जैक्टली एंगल नहीं है, उसको बताने का एक नंबर है, मतलब एक पैरामीटर हमने असाइन कर रखा है कि भाई अगर इतना रहता है ये तो फिर लाइट का क्या हो जाएगा, वो हम वो नहीं, अ, ज़्यादा होगा तो लाइट क्या करेगी, नॉर्मल की तरफ ज़्यादा बेंड करेगी या अवे ज़्यादा बेंड करेगी, और कम होगा तो लाइट की तरफ क्या होगा, मतलब वो थोड़ा बेंड करती है। सीधी सी बात है, बस ऐसे ही है। जैसे अगर हम टेम्परेचर की बात करते हैं तो एक जगह पे मान लो टेम्परेचर है फोर्टी डिग्री सेल्सियस, ये नंबर ही तो है, ये कहीं लिखा हुआ थोड़ी ना है। तो हमने बस समझ रखा है इस बात को कि जैसे जैसे ये टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ता है, यानी ये नंबर बढ़ता है, तो वैसे वैसे गर्मी बढ़ती है, वहाँ पे हीट, अ, इंक्रीज होना शुरू हो जाती है, हमें गर्मी लगनी शुरू हो जाएगी। तो ठीक एक नंबर है ये, एक इंडेक्स है ये, जो सिर्फ इस बारे में बताता है हमको कि वहाँ पे गर्मी कम होगी कि ज़्यादा होगी। ये गर्मी नहीं है, गर्मी के बारे में बताता है, तो एक नंबर है। ठीक ऐसे ही ये इंडेक्स भी एक नंबर है जो हमें इतना बताएगा कि जो लाइट की स्पीड में चेंज कितना आ रहा है, वो चेंज उसका रेशो है, वो लाइट की स्पीड एक मीडियम में और दूसरे मीडियम में उसका वो रेशो है। आप समझ सकते हो कि ज़्यादा चेंजेस अगर आ रहे हैं, मतलब यहाँ पे लाइट की स्पीड अच्छी खासी थी या एकदम से ज़्यादा कम हो गई है, ज़्यादा डिफरेंसेस अगर दोनों में हैं तो लाइट को ज़्यादा बेंड करना पड़ेगा, ज़्यादा बेंड वो करना चाहेगी, ठीक। तो इसीलिए ज़्यादा अगर उनमें गैप होगा नंबर भी बड़ा आएगा। तो इसलिए क्या हुआ, एक हमने नंबर डिफाइन किया, इसको हम इंडेक्स कहते हैं नंबर को। इंडेक्स एक पैरामीटर है जो क्या बताता है कि Refractive index अगर वो हुआ तो रिफ्रैक्शन कितनी ज़्यादा होगी, कम होगी कि ज़्यादा होगी, एग्जैक्टली कितनी होगी उसके लिए फिर बाद में एक लॉ आता है, इसको स्नेल्स लॉ हम कहते हैं, फिर पढ़ेंगे बाद में इसको। तो फिलहाल आपको समझ में आया Refractive index क्या है, एक सिर्फ नंबर है जो किस लिए असाइन किया हमने, यह बताने के लिए लाइट की bending कम होगी कि ज़्यादा होगी। और उसको इसी तरीके से डिफाइन भी किया गया कि स्पीड की ऑफ लाइट मीडियम वन में क्या थी, यानी जहाँ से वो आई थी वहाँ क्या थी, अपॉन स्पीड ऑफ लाइट जहाँ वो जा रही है वहाँ क्या है, वो नीचे आएगा स्पीड लाइट इन टू, जहाँ वो जा रही है वो नीचे, जहाँ से वो आई थी वो ऊपर। और इसको हम डिनोट करने का एक तरीका है एन टू वन भी बोल देते हैं। देखो Refractive index अब आप समझ गए, आपको मैंने ये बताया कि लाइट की स्पीड में कितना ज़्यादा चेंज आएगा। अब चेंज तो एक रिलेटिव शब्द है ना, क्या पता वो ग्लास से घुस करके निकल करके आगे पानी में जा रही हो, तो उस केस में चेंजेस ज़्यादा नहीं आएंगे। और जबकि हवा से घुस के पानी में जाएगी या हवा से निकल के ग्लास में जाती, वहाँ चेंजेस अलग होते। तो आप समझ रहे हो कि ये तीनों केस इस बात पे डिपेंड कर रहे हैं कि लाइट आ कहाँ से रही है और लाइट जा कहाँ से रही है। तो उसका जो चेंज होगा वो उस चीज़ पे डिपेंड करेगा, डिफरेंस उस चीज़ पे डिपेंड करेगा। अगर देखो लाइट आप घुस गए और आप किसी मार्केट में पहले से मार्केट में थे, आप जिस एक ऐसी जगह से आए हो जहाँ पहले से भीड़ थी, मान लो आप बिहार से आओ हरियाणा में या पंजाब में, अगर आप बिहार से आओगे तो आपको क्या लगेगा, इस बहुत खुला खुला है यहाँ पे, तो मतलब आबादी बहुत कम है। वही अगर आप इंडिया में या हरियाणा आते हो या हरियाणा में आते हो, यूएसए से या बाहर ऑस्ट्रेलिया वगैरह से आते हो, तो आपको लगेगा तो बहुत भीड़ है। तो एक रिलेटिव टर्म हुई ना वो चीज़, आप आ किस स्टेट की जगह से रहे हो ये उस चीज़ पे डिपेंड करते है, चेंज उस चीज़ पे डिपेंड करता है। अगर आप बिहार से आओगे तो आपको लगेगा यहाँ पे तो बहुत खुला खुला है, आप दौड़ते फिरोगे भाई हरियाणा में बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत खुला खुला है। वही अगर आप आए ऑस्ट्रेलिया से तो आपको लगेगा तो बहुत भीड़ है और आप यूँ तंग होते फिरोगे यार ये तो मतलब कहाँ भीड़ में घुस गया मैं। तो समझे कुछ रिलेटिव है, चीज़ रिलेटिव है, डिपेंड कर रही है कहाँ से वो आई है। तो इसीलिए ये चीज़ कहाँ से आई है कि जहाँ से वो आई है अपॉन जहाँ पे वो जाएगी उसका ये रेशो है। तो यहाँ पर वही बताया गया है कि किसका Refractive index है, कहाँ से लाइट आई थी। तो ये टू का है, लाइट वन से आई थी। ये भी तरीका है, म्यू बोलते हैं इसको, म्यू वो टू से आई, टू में है और वन से आई थी। ये भी एक तरीका है refractive index of two with respect to one, और ये भी एक तरीका है N of two with respect to one, यानी टू में आ रही है, वन से आ रही है। तो ये बताने का तरीका है कि किस मीडियम से आ रही है और कहाँ जा रही है। अगर ना लिखा जाए, कोई कहे आपसे खाली एन टू या म्यू टू, इसका मतलब ये स्टैंडर्ड नोटेशन है, इसका मतलब ये मान के चल रहे हैं कि लाइट या तो एयर या वैक्यूम से आई हो। वैसे तो वैक्यूम मानते हैं, लेकिन हम जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे वैक्यूम और एयर को मैं ऑलमोस्ट सेम हम वेलोसिटी यूज़ करते हैं, तो फिर हम इसको कह देते हैं कि वो वैक्यूम से आई है।
या एयर से आई है। और इस चीज़ को हम एब्सोल्यूट बोलते हैं। देखो वैसे यहाँ पे एब्सोल्यूट जैसी कोई चीज़ नहीं होती, ये हुआ absolute refractive index. Absolute refractive index मतलब होता है कि जब लाइट कहाँ से आए, एयर से कहीं पे किसी मीडियम में घुसे या वैक्यूम से किसी मीडियम में घुसे, तो उसे हम एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बोलते हैं। ठीक है, ये इस चीज़ सब समझने की है। इस पर छोटा सा एक न्यूमेरिकल आएगा, बस एक दो नंबर का, ज़्यादा इसमें कुछ आपसे पूछेंगे नहीं वो, तो बस आपके दिमाग में बात बैठ जानी चाहिए कि एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसको बोलते हैं, कि लाइट कहाँ से आ रही है, किसी एयर या वैक्यूम से आ रही है और किसी मीडियम में जा रही है, तो एब्सोल्यूट हुआ। रिलेटिव क्या हुआ कि लाइट किसी एक मीडियम से, वो मीडियम यहाँ भी मीडियम तो था खैर, लेकिन वो मीडियम अगर एयर या वैक्यूम ना हो, कोई और हो, और दूसरा मीडियम भी कोई और हो, तो फिर वो एब्सोल्यूट नहीं होता, फिर वो रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उसको हम बोल देते हैं। ठीक है, तो ये था रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो मैंने ऊपर बोला, और ये था एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर पहले वाला क्या हो, वैक्यूम हो या एयर हो। एब्सोल्यूट, उम्मीद है आप, आपको पता होगा एब्सोल्यूट रिलेटिव का मतलब क्या होता है, अगर नहीं तो थोड़ा बता देता हूँ। जैसे हम कोई शब्द बोलते हैं कि वो बंदा अमीर है, उसके हिसाब से वो बंदा, क्योंकि अमीर की तो कोई लिमिटेशन नहीं होती ना, आप किसके हिसाब से अमीर है। अगर बात कंपैरिजन अंबानी से हो गया तो तो बेचारा गरीब हो जाएगा। विराट कोहली की आप बात करो कि विराट कोहली बहुत अमीर है, तो उसकी कंपेरिजन अगर आपने अंबानी से कर लिया तो बेचारा गरीब है, है ना, अंबानी के बगल तो गरीब है ना वो। तो ये चीज़ किस पे डिपेंड कर रही है कि किससे कंपैरिजन आपका हो रहा है। तो यहाँ पे एक रिलेटिव टर्म की बात हो रही है। अगर आप बता ही दो कि भाई विराट कोहली के पास 500 करोड़ रुपया है, तो ये चीज़ क्या होगी, एब्सोल्यूट। तो मतलब एक्चुअल आपने बताया कितना है, तो ये वही चीज़ थी बस। एब्सोल्यूट मतलब आप एक्चुअल बता दो, यानी वैक्यूम के हिसाब से बता दो, रिलेटिव दूसरे के हिसाब से बता दो, तो वो रिलेटिव हो जाता है। तो ये उसका मतलब था। तो उम्मीद है अब आपको समझ में आएगा होगा। तो ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स था, ये सिर्फ एक नंबर है, इसकी कोई यूनिट नहीं होगी, कोई डायमेंशन होगी। जितना ये ज़्यादा होगा, जितना इसमें वैल्यू ज़्यादा होगी, यानी वन से जितना दूर ये जाएगा, वन होगा तब जब दोनों की स्पीड इक्वल होंगी, यानी यहाँ पे यहाँ पे लाइट की स्पीड इक्वल होगी। तो अगर ये वन के जितना करीब होगा उतना कम होगी लाइट की bending, और वन से जितना दूर होगा उतना ज़्यादा होगी लाइट की bending. ये शॉर्टकट है, एनटीएससी में काम आएगा आपके। जैसे मान लो अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स थ्री है, एक का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फोर है, तो आपको ये बात दूर से नजर आ जानी चाहिए कि लाइट की bending यहाँ ज़्यादा होगी। ठीक है, अगर एक का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पॉइंट एट है, दूसरे का पॉइंट फाइव है, तो इसका मतलब वन से दूर ये हो गया ना, ये तो वन के करीब है, तो ये वन से दूर हुआ तो लाइट की bending यहाँ पे ज़्यादा होगी। और वन से छोटे होने पर वो अवे बेंड करता है, और वन से बड़ा होने पर वो टुवार्ड्स बेंड करता है normal, away from normal, normal से अवे, और यहाँ पे टुवार्ड्स नॉर्मल बेंड करता है। ये आपको यहाँ पे समझ में आ रहा, आ रहा होगा, नहीं तो देख लो कि वन से छोटा कब आएगा, जब डिनोमिनेटर बड़ा होगा, यानी यहाँ स्पीड ज़्यादा होगी। अगर यहाँ स्पीड ज़्यादा होगी फिर वो नॉर्मल की तरफ क्यों जाएगा, फिर तो घूमने निकलेगी ना लाइट, फिर तो ज़्यादा दूर जाएगी वो। तो इसलिए क्या हो जाएगा, ये एंगल अगर वन से छोटा हो जाए तो अवे बेंड करेगी, वन से बड़ा हो जाए तो टुवार्ड्स बेंड करेगी, टुवार्ड्स नॉर्मल बेंड करेगी। तो ये एक नंबर है जिससे हमको ये चीज़ बेसिक आइडिया बस हो जाता है। अब इसी नंबर के ऊपर बेस्ड कुछ फॉर्मूले हैं, उसके बाद हम अगले चैप्टर में करेंगे या अगले लेक्चर में करेंगे। समझ में आया? कोई दिक्कत इसमें हो तो पूछ लेना।